देखिए, इस स्लाइड में अब हम स्टार्ट करें फाइनली national income को निकालना। इससे पहले वाली जो वीडियोस थी उसमें सब में मैंने एग्रीगेट्स वगैरह और जो है national income होती क्या है और रेजिडेंट कौन होता है, ये सब टर्म्स जो है डिफ़ाइन की थी। तो अब यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं national income. तो प्लीज़ सभी ध्यान से सुनिए इस सब चीज़ को और notes जो है बनाते चलिए। यहाँ पर हम ले रहे हैं they are the three methods of calculating national income. ठीक है, देखिए national income ना में क्या है कि देश में ये तीन तरह की एक्टिविटी होती है। देखिए production होता है, उस production से जितने भी फैक्टर production में लगे हैं उससे इनकम जनरेट होती है देश में। यानी कि जितने भी आपने लेबर लगाया, जो आपने कैपिटल लगाई, जो कुछ भी आपने लगाया, ठीक है, उन सबको उस production करने से उसका भाई अगर आप रिटर्न नहीं दोगे, आप यूज़ कर लोगे सिर्फ चीज़ों को, तो कौन आपके production में कंट्रीब्यूट करेगा। तो production होगा और उससे सारे ही फैक्टर जो production में लगे थे उनको इनकम मिलेगी, और वो production फैक्टर जिनको इनकम मिली है, चाहे वो कोई से भी थे, चाहे किसी ने अपनी प्रॉपर्टी लगाई, चाहे उसने मनी इन्वेस्ट करी और चाहे लेबर लगी किसी भी तरह की, तो ये सारे फैक्टर्स को इनकम मिल जाएगी। और फिर ये फैक्टर्स इनकी अपनी भी ज़रूरतें हैं, ये जाके उस इनकम को एक्सपेंड कर देंगे और वही जो गुड्स और सर्विसेज अर्थव्यवस्था में तैयार हुई हैं, इकनॉमी में तैयार हुए, उनको वो ख़रीद लेंगे और एक्सपेंड कर देंगे अपनी इनकम को। ठीक है, तो यानी कि ये एक सर्कल है जिसमें production होता है, ठीक है, उसके बाद इनकम जनरेट होती है और उसके बाद एक्सपेंडिचर होता है और उसके बाद फिर प्रोडक्शन हाउसेस को इनकम मिल जाती है फॉर द नेक्स्ट production. ठीक है, तो इसी बेसिस पे, क्योंकि ये सर्कल एक दूसरे को कंप्लीट करता है, इसी बेसिस पे तीन मेथड्स जो है national income के लिए गए। The first method is income method, the second is expenditure method and third is value added method. Value added method में हम फाइनल गुड्स के और सर्विसेज के production को लेते हैं, ये देश में कितना production जनरेट हुआ। ठीक है, expenditure method में हम ये देखते हैं कि कितना प्राइवेट हाउसेज ने, गवर्नमेंट ने, सबने मिला के कितना एक्सपेंडिचर किया गुड्स एंड सर्विसेज पे। और income method पे हम ये करते हैं कि फैक्टर्स जितने भी जो लेबर क्लास है, चाहे वो मैनुअल लेबर है, चाहे वो फिजिकल लेबर है, चाहे वो प्रॉपर्टी है, चाहे वो मनी है, उन सबने इनकम कितना जनरेट किया।
तो आप किसी भी मेथड को लेंगे वो national income को ही दर्शाएगा, बिकॉज अभी हमने बताया ना कि ये सब इकोनॉमी की एक्टिविटी है, production करना, इनकम जनरेट होना, एक्सपेंडिचर करना, ये एक दूसरे को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो आप कोई भी एक मेथड अपना लेंगे, ठीक है, तो वो national income को आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन तीनों मेथड का प्रोसीजर अलग-अलग है। तो अगर ये आता है कि national income कैलकुलेट करने के मेथड, तो they are the three method, one, two and three. चलिए तो फिर मूव करते हैं और इनमें से एक मेथड कोई लेके हम national income में क्या-क्या आता है उसको कैलकुलेट करते हैं। एक बात बस आपको माइंड में रखनी कि आप कोई भी एक मेथड जो भी लग-, लेंगे उससे रिलेटेड ही एग्रीगेट्स आपको लेने पड़ेंगे। और सेकंड थिंग क्या है कि कोई भी मेथड से आप national income निकालेंगे, national income वही आनी है, ठीक है। चलिए तो फिर मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। हाँ, यहाँ पर हम इनकम की बात करेंगे। अब इनकम कौन-कौन सी होती है, देखिए इनकम फ्रॉम वर्क, ठीक है, चाहे काम से आपको इनकम हो रही है, चाहे आपकी कोई प्रॉपर्टी है, बिल्डिंग वगैरह, ठीक है, क्योंकि कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है कि यहाँ पर <clears throat> आपकी कोई प्रॉपर्टी है और आपने किसी फर्म को दे दी है, कोई बिल्डिंग है या कोई एरिया है, कोई, अ, जो है प्लॉट है, वो आपने, अ, जो है फर्म को, अ, प्रोवाइड करा है फॉर द production एक्टिविटीज़, तो उससे जो आपकी इनकम होगी वो भी इनकम में कैलकुलेट होगी। इसके अलावा income from the resident company, जो हमारे देश में कंपनी है और जिनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी देश के साथ जुड़ा हुआ है, वो सारी कंपनी का जो भी इनकम है वो सब भी लिया जाएगा। इसके अलावा रेजिडेंट कंपनी अगर abroad से यानी विदेश से हमारे देश में कोई कंपनी और विदेश से वो कोई, कोई इनकम जनरेट करती है तो that will also be included in the national income, ठीक है। And then the national income from the non resident company from the abroad, वो कंपनी जो देश में नहीं है, ठीक है, वो कंपनी जो देश की नहीं है वो बाहर जो है सिचुएटेड है, ठीक है, तो नॉन रेजिडेंट कंपनी हो गई और वो abroad से कुछ भी जो जनरेट करती है इनकम, लेकिन वो कंपनी का नेशनल इंटरेस्ट जो है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है देश से जुड़ा हुआ है, हमारे देश से जुड़ा हुआ है, तो उसका विदेश से जो भी इनकम है वो सारा भी हम अपने इनकम में लेंगे। तो income from the work, income from the property, resident companies income, resident company income from the abroad and non resident companies income from the abroad, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम इनकम में, अ, इंक्लूड करेंगे। इसको आप बहुत, अ, ध्यान से समझ लीजिए। उसके बाद चलते हैं, मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर।
अब यहाँ पर एक एग्रीगेट्स की बात कर लेते हैं हम, ठीक है। एग्रीगेट यहाँ पर देखिए दो तरह के आपको बार बार आएंगे, national income है या -domestic income है। अब national income में आप देखिए, अगर -domestic income में आप एन एफ आई ए यानी कि net factor income from abroad, आपका जो आपने domestic territory के अंदर जितनी भी इनकम जनरेट हुई है, चाहे वो जो है, अ, रेजिडेंट <clears throat> जितनी रेजिडेंट कंपनी और आपके जितने भी वर्कर्स हैं, जितनी भी प्रॉपर्टी है, सबसे जो इनकम हुई है वो आपकी -domestic income है। आपने किसी बाहर की कंपनी को, नॉन रेजिडेंट कंपनी को शामिल नहीं किया। इसके अला-, इसके बाद आप net factor income from the abroad जो है वो इंक्लूड कर देंगे, और इसमें abroad से आपके, अ, देश के जो, अ, कंपनी है, रेजिडेंट कंपनी जो बाहर से कमाया या नॉन रेजिडेंट कंपनी ने जो विदेश में कमाया लेकिन इकोनॉमिक इंटरेस्ट आपके देश से जुड़ा हुआ है, या वो लोग जो आपके देश के जो है रेजिडेंट तो नहीं थे बट जो है सिटीज़न हम बोल सकते हैं, सिटीज़न थे, रहते नहीं थे लेकिन बाहर रहते हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट देश से जुड़ा हुआ है तो हम उन्हें रेजिडेंट ही मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि उनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट देश से जुड़ा है तो उन्होंने जो भी कमाया है, ठीक है। तो और -domestic income अगर आपने निकालना है तो आप national income से में से net factor income from the abroad, यानी कि नेशनल में से अगर आप net factor income जितनी भी फैक्टर्स ने इनकम abroad से कमाई है वो सारी हटा देंगे तो वो डोमेस्टिक बन जाएगी, और अगर डोमेस्टिक में आप ये इनकम ऐड कर दोगे तो वो नेशनल हो जाएगी। एक बार मैं चीज़ों को दोबारा बोल दूँ, net factor income में क्या आता है कि आपके जो, अ, लोग थे अगर इन्होंने विदेश में जाके कुछ कमाया है, ठीक है, और वो लोग जिनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट देश से जुड़ा है वो इनकम को देश में सेंड करते हैं, तो वो सारी इनकम को हम इंक्लूड करते हैं -domestic income में, तो वो नेशनल बन जाती है। या रेजिडेंट कंपनी, ठीक है, जो abroad से कमाएगी, देश में सिचुएटेड है पर abroad से कमा रही है और उसका नेशनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट देश से जुड़ा हुआ है, या नॉन रेजिडेंट कंपनी है, देश में वो नहीं है, वो बाहर ही सिचुएटेड है लेकिन वो जो बाहर से कमा रही है और उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट देश से जुड़ा है, वो सारी ये तीनों चीज़ें जो है अगर हम डोमेस्टिक में ऐड करेंगे तो नेशनल बनती है, और नेशनल में से इसे माइनस कर देंगे तो डोमेस्टिक बन जाएगी, ठीक है। तो याद रखिए कि जब भी बात आएगी नेशनल की और डोमेस्टिक की तो बात आएगी net factor income from the abroad, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। यहाँ पर स्क्रीन पे आप देख रहे हैं हमने लिया है फर्स्ट मेथड, ठीक है, first method value added method. जैसे कि पहले मैंने बताया था national income कैलकुलेट करने के तीन मेथड हैं, जिसमें एक है value added method, ठीक है, यानी output method, और दूसरा मेथड है जो कि production को दिखाता है। दूसरा मेथड जो है वो income method है, जिसमें फैक्टर्स जो हैं, जितने भी लोग production करने में लगे हैं उनकी सारी इनकम को हम ऐड करके दिखाते हैं और वो वो भी national income काउंट करने का एक मेथड है। तीसरा मेथड expenditure method है, यानी कि लोग जो भी production हुआ है उसको ख़रीदने में जो भी कुछ खर्च कर रहे हैं वो उनका एक्सपेंडिचर है, और अगर हम उस एक्सपेंडिचर को ऐड करें तो वो भी जो है national income को दिखाएगा। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं value added method की। यहाँ पर देखिए इस मेथड में क्या है, वैल्यू ऑफ आउटपुट निकालने के लिए आपको output multiply by the market price, यानी कि जो भी production हुआ है अगर हम उसकी कॉस्ट से उसे मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा आउटपुट की वैल्यू आ जाती है और ये हमारा -domestic income को <coughs> शो करता है। सॉरी, यहाँ पर आप आउटपुट को market price से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, तो आपका production की वैल्यू आ जाएगी, या फिर जो भी मार्केट में सेल हुआ है और जो स्टॉक के रूप में हमारे पास बचा हुआ है, जो सेल हुआ और जो स्टॉक रखा है, इन दोनों को हम ऐड कर दें तो ये हमारा production है। क्योंकि देखिए जो भी production हुआ है या तो आप उसे सेल कर पाएंगे और जो सेल नहीं होगा वो स्टॉक बच जाएगा। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो उस अकाउंटिंग ईयर का आपको final production मिल जाएगा। ठीक है, एक तरीका तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम value added method, मतलब इसी आउटपुट का दूसरा तरीका भी है value added method, उसमें क्या होता है कि हम सभी फाइनल प्रोडक्ट्स ले लें और intermediate goods माइनस कर दें। ठीक है, intermediate goods मैं एक बार आपसे डिस्कस कर लेती हूँ। intermediate goods वो होती हैं जो किसी भी चीज़ को बनाने में यूज़ होती हैं। जैसे कि अगर कोई क्लोथ का, गारमेंट का मतलब production हाउस है, तो वहाँ पर जो कपड़े यूज़ हो रहे हैं, जो फैब्रिक यूज़ हो रहा है, जो कलर यूज़ हो रहा है, वो intermediate goods हैं, और जो कपड़े तैयार हो रहे हैं फाइनली वो हमारा फाइनल आउटपुट है। तो किसी भी जगह का अगर फाइनल आउटपुट आपने लिया है तो उसमें जो आपने चीज़ें यूज़ करी हैं उनकी कॉस्टिंग को आप माइनस कर दें, आप सिर्फ उस value added को ही लें। ठीक है, इसकी वजह ये है क्योंकि ये जो intermediate goods हैं ये पहले ही जो कलर का जहाँ production हुआ वो वहाँ पर काउंटिंग में आ चुका है। जो, जो आपका फैब्रिक यूज़ हुआ वो किसी भी प्रोडक्शन हाउस जिसका ये प्रोडक्ट था उसकी फाइनल काउंटिंग में वो आ चुका है। अब अगर आप अपने कपड़े के कॉस्ट में उसको ऐड ही रखेंगे तो ये डबल काउंटिंग हो जाती है। ठीक है, इस डबल काउंटिंग से बचने के लिए एक ही चीज़ दो दो बार national income में काउंट ना हो जाए, इसके लिए ज़रूरत है कि आप फाइनल आउटपुट में से intermediate goods को माइनस करते चलें, जिससे आपको सिर्फ फाइनल आउटपुट जो है वो मिल जाएगा और डबल काउंटिंग से बच जाएंगे। ये कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि डबल काउंटिंग क्या होती है। तो ये जो intermediate goods हैं जब हम माइनस ना करें तो ये एक बार तो अपने फाइनल प्रोडक्ट में यूज़ हो जाती हैं और जिसको बनाने में यूज़ होती हैं उसके साथ भी दोबारा काउंट हो जाती हैं। तो इसीलिए ये फॉर्मूला ध्यान रखिएगा।
अब ये जो value added आ गया आपका इंटरमीडिएट गुड माइनस करने के बाद, ठीक है, ये इसमें ये gross value है। अगर इसमें से आप depreciation माइनस करेंगे तो net value added आ जाएगा, ठीक है। ये हमने एक बार पहले भी डिस्कस किया था, नेट और ग्रॉस ये किससे रिलेटेड है, depreciation. ग्रॉस में depreciation ऐड रहता है और net value निकालते हुए हम depreciation माइनस कर देते हैं तो शुद्ध वैल्यू आ जाती है जिसे हम net value कहते हैं। इसके बाद ये जो net value आएगी ये क्या होगी, क्योंकि हमने market price पे लिया है तो ये वैल्यू market price होगी, ठीक है। अब अगर इस market price में से हम net indirect tax माइनस कर दें जो गवर्नमेंट ने लगाया हुआ है, ठीक है, तो ये factor cost पे आ जाएगी। यानी कि अगर आप market price में से net indirect tax माइनस कर दें तो बेसिक कॉस्ट आ जाएगी, और अगर ये net indirect tax आप प्लस कर देते हैं तो ये market price आ जाएगी। मतलब एक छोटे से आ, समझ लीजिए कॉमन सेंस की बात है कि जब final production होता है तो गवर्नमेंट उस पर कुछ टैक्सेस लगाती है और वो ऐड होने के बाद कोई भी प्रोडक्शन हाउस टैक्स अपने प्रोडक्शन हाउस के खर्चों में से तो देगी नहीं, वो क्या करेगी उस कॉस्ट में उसे ऐड कर देगी और वो पब्लिक से उसे वसूलती है। तो यानी कि market price में net indirect tax इंक्लूड रहता है और factor cost पे इंक्लूड नहीं रहता। तो अगर factor cost और market price की बात होती है तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि इसके बीच का जो डिफरेंस है वो आपका net indirect tax है, और gross value और net value के बीच का जो डिफरेंस है वो depreciation है, ठीक है। आई होप ये जो मेथड है output method या value added method जिसे हम कहते हैं, यहाँ से आपको -domestic income मिल जाएगी। और जब इस -domestic income में आप net factor income from abroad add कर देंगे, ठीक है, net factor income जो हमने अभी प्रीवियस स्लाइड में डिस्कस किया, net factor income from abroad यानी विदेश से आए, उसको ऐड कर देंगे तब ये national income बन जाएगी, ठीक है। आई होप सबको समझ में आया होगा, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है। एक बार आप दोबारा सब चीज़ें देख के notes बना सकते हैं और एक बार रिवीजन में आसानी से ये आ जाएगा। फिर भी अगर कोई क्वेरी है तो प्लीज़ इसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, I will answer for sure. And thanks for watching the video, have a nice day and please like, share and subscribe करना मत भूलिएगा। ओके।